Hello, good afternoon, welcome to daily current affair MCQ. Today is 17 September 2024। आज है 17 सितंबर 2024। बिना किसी टाइम वेस्ट के अपने पहले क्वेश्चन पे चलते हैं। और क्वेश्चन पे जाने से पहले मैं आप लोग को बता देता हूँ कि अगर इसकी पीडीएफ चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में Telegram का लिंक होगा, Telegram पे जाइए, वहाँ आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। Let's move to the first question. देखो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन कहता है सेंटर स्टेट रिलेशनशिप के बारे में, ठीक है। सेंटर स्टेट का जो रिलेशन है ना उसके बारे में कहता है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है वो आपको बताना है, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट कहता है the seventh schedule to Indian constitution distribute the power between the union and state, यानी कहता है सेवन शेड्यूल में दिया गया है कि वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो कह रहा है पावर स्टेट और यूनियन के बीच में डिवाइडेड है, ये ऐसा बताया गया सेवन शेड्यूल में, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट कहता है the emergency provision are provided in part 8 of the Indian constitution, emergency provision आपका part 8 of the Indian constitution में। थर्ड कहता है आपका article 356 impose the duty on a centre to protect the every state from the external aggression and internal disturbance. तो कहता है आर्टिकल 56 जो है वो ये बताता है कि सेंटर प्रोटेक्ट करता है स्टेट को किसी भी एक्सटर्नल एग्रेशन से और इंटरनल डिस्टर्बेंस से, ठीक है। फोर्थ कहता है आपका article 355 allow the imposition of president rule. Article 355 आपका प्रेसिडेंट रूल के लिए उसमें दिया गया है, ऐसा वक्त कहता है ये स्टेटमेंट। अब इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है आपको बताना है, तो आप लोग बताओ। तो देखो इसका सही आंसर हो जाएगा B, only 2, 1 and 2 आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। बाकी ये थर्ड और फोर्थ आपका गलत है, ठीक है। तो ये आपका 1 और 2 सही हो जाएगा, तो आंसर, आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कहता है कि central drug standard control organisation CDSCO के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है वो आपको बताना है, ठीक है। पहला ऑप्शन कहता है to regulate the pricing of pharmaceutical, यानी फार्मास्यूटिकल के प्राइस को रेगुलेट कर रहा है। To promote new drug discovery, नए नए ड्रग्स डिस्कवरी के बारे में यहाँ पर प्रमोट किया जाता है, ठीक है, इस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। उसके बाद कहता है to oversee the manufacturing and marketing of a drug and medical device in India, manufacture और मार्केटिंग करते हैं नए ड्रग्स और मेडिकल डिवाइसेस को इस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। डी कहता है to conduct the clinical trial of all the drug even given licence, यानी ऐसे जो ड्रग्स हैं जिनके लाइसेंस प्रोवाइड किया गया उनको लाइसेंस और क्लिनिकल ट्रायल के लिए कंडक्ट करता है आपका ये ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, central drug standard control organisation. तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है वो आपको बताना है, तो बताओ। देखो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सी, ये oversee and manufacture and marketing करता है drug of medical device, drug और मेडिकल डिवाइस को इन इंडिया में, ठीक है। आपका कौन करता है आपका, तो आपका central drug standard control organisation, ठीक है।
अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कह रहा है नेशनल पेंशन स्कीम के बारे में जो एनपीएस आया था, ठीक है, उसके रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट सही है वो आपको बताना है, ठीक है। पहला स्टेटमेंट कहता है only government employee can eligible for national pension scheme, केवल सरकारी में काम करने वाले लोग जो हैं, यानी जिसको सरकारी नौकरी कहते हैं, क्या वही लोग सिर्फ एलिजिबल हैं। दूसरा स्टेटमेंट कहता है contribution of NPS are eligible for the tax deduction under the section under the section eighty C, यानी कंट्रीब्यूशन जो एनपीएस का है वो एलिजिबल होगा टैक्स डिडक्शन के लिए जो आपका दिया गया है अंडर सेक्शन एटी सी में, ठीक है। थर्ड कहता है कि Reserve Bank of India is responsible for overseeing the national pension scheme in India. कह रहा है कि नेशनल पेंशन स्कीम जो है इसको कौन देख रेख कर रहा है, किसके अंडर रेगुलेट काम करेगा, रिस्पॉन्सिबल होगा, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है वो आपको बताना है, प्लीज़ आंसर इट। इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ए ओनली वन, ठीक है। अब इसका ए हो जाएगा ओनली वन और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, केवल टू स्टेटमेंट सही है, इसीलिए ऑप्शन ए सही है, ठीक है। आपका फर्स्ट और सेकंड थर्ड स्टेटमेंट गलत है, सेकंड सही है आपका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि अभी हाल ही में ईरान जो है आपको देखने को मिला होगा कि एक हिस्टोरिकल सिल्क रोड सिटी जो शेयर करता है बॉर्डर ईरान के साथ नॉर्थ ईस्ट कंट्री में, तो वो आपको बताना है कौन से कंट्री के साथ शेयर करता है, कौन कौन से। तो पहला ऑप्शन है तुर्कमेनिस्तान, दूसरा ऑप्शन है आपका उज्बेकिस्तान, तीसरा है तजिकिस्तान, चौथा है आपका किर्गिस्तान। कौन सा आंसर है आपको बताओ। इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ए तुर्कमेनिस्तान हो जाएगा, ठीक है। और ये क्वेश्चन इसलिए अभी रिसेंट न्यूज़ में है क्योंकि हाल ही में देखो ईरान जो है ये हमारे इंडियन मुस्लिम्स हैं उनके ऊपर कुछ कमेंट उनके द्वारा आया था, ईरान के द्वारा, ईरान के एक सुप्रीम लीडर है उनके द्वारा। तो उसके बाद क्या हुआ, इंडिया ने आज यानी मंडे को उनका रिप्लाई दिया है और उन्होंने कहा है कि आप अपने मुल्क को देखिए, हमारे भारत में देखना बंद कर दीजिए। ये स्टेटमेंट बाकायदा उनका है, ठीक है। तो that's all for the today session. बाकी कोई क्वेरी या कोई क्वेश्चन हो तो feel free to ask in comment section. बाकी पढ़ते लिखते रहो। धन्यवाद, थैंक यू ऑल, नमस्कार।